अक्षरा कक्षा छः। कौन बनेगा निंगथउ राजा? यह मणिपुर की एक लोक कथा है। इसमें पर्यावरण संरक्षण और जनता से राजा के प्रेम की भावना प्रकट की गई है। बहुत बहुत पहले की बात है, मणिपुर के कांगलपाक राज्य में एक निंगथउ और एक लेइमा राजा और रानी रहते थे। सब उन्हें बहुत प्यार करते थे। निंगथउ और लेइमा अपने मियम प्रजा का बड़ा ख्याल रखते थे। हमारे मियम सुखी रहें, वे कहें कहते। कांग कांगलेपाक में शांति हो। वहाँ के पशु पक्षी भी अपने राजा रानी को बहुत चाहते थे। निंगथउ और लेइमा हमेशा कहते, कांगलीपाक में सभी को खुश रहना चाहिए, सिर्फ मनुष्यों को ही नहीं, पक्षियों, जानवरों और पेड़ पौधों को भी। निंगथउ और लेइमा के बच्चे नहीं थे। लोगों की एक ही प्रार्थना थी, हमारे निंगथउ और लेइमा का एक पुत्र हो, हमें अपना तुंगी निंगथउ मिल जाए, हमारा युवराज। फिर एक दिन लेइमा ने एक पुत्र, एक मोचा नीपा को जन्म दिया। लोग बहुत खुश थे। सब अपने युवराज को देखने आए। बच्चे का सिर चूमकर उन्होंने कहा, कितना सुंदर बेटा है, कितना सुंदर बेटा है। राज्य में धूम मच गई। लोग ढोलों की ताल पर नाच उठे, बांसुरी पर मीठी धुनें छेड़ी। उस वक्त उन्हें पता नहीं था कि अगले साल भी उसी तरह जश्न मनाया जाएगा और उसके अगले साल फिर। हाँ, निंगथउ और लेइमा का एक और बेटा हुआ, फिर एक और। अब उनके प्रिय राजा रानी के तीन बेटे थे, साना जाऊबा, साना याइमा और साना तोम्बा। बारह साल बाद उनकी एक पुत्री हुई, उसका नाम साना तोम्बी रखा गया। बड़ी प्यारी थी वह, कोमल दिल वाली, सभी उसे बहुत चाहते थे। कई साल बीत गए, बच्चे जवान हुए। एक दिन निंगथउ ने मंत्रियों को बुलाकर कहा, अब वक्त आ गया है, हमें घोषणा करनी होगी कि कौन तुम्हारा युवराज बनेगा, तुम्हारा तुंगी निंगथउ। इतनी जल्दी क्यों? आश्चर्य से मंत्रियों ने एक दूसरे से पूछा। पर जब उन्होंने करीब से निंगथउ को देखा, उन्हें भी लगा कि हाँ, वे सचमुच बूढ़े हो चुके हैं। यह देखकर वे दुखी हो गए। अब मुझे तुम्हारा युवराज चुनना ही है, निंगथउ ने कहा। मंत्री हक्के बक्के रह गए। पर हे निंगथउ, चुनाव की क्या ज़रूरत है? साना जाऊबा आपका सबसे बड़ा पुत्र ही तो राजा बनेगा। हाँ, निंगथउ ने जवाब दिया। पुराने ज़माने में ऐसा होता था, सबसे बड़ा बेटा ही हमेशा राजा बनता था, लेकिन अब समय बदल गया है, इसलिए हमें उसे चुनना है जो राजा बनने के लिए सबसे योग्य है। चलो राजा चुनने के लिए एक प्रतियोगिता रखते हैं, लेइमा ने कहा। और तब कांगलीपाक में एक मुकाबला रखा गया, एक घुड़दौड़। जो भी उस खोंगनंग तक, बरगद के पेड़ तक सबसे पहले पहुंचेगा, युवराज उसे ही बनाया जाएगा। लेकिन एक अजीब बात हुई। सनाजाओबा, सना याइमा और सना तोम्बा तीनों ने दौड़ एक साथ खत्म की। कौन जीता, कौन हारा, कहना मुश्किल था। देखो देखो, लोगों में शोर मच गया, कितने अच्छे घुड़सवार! मगर सवाल वही का वही रहा, तुंगी निंगथउ कौन बनेगा? निंगथउ और लेइमा ने अपने बेटों को बुलाया। निंगथउ ने कहा, सनाजाओबा, सना याइमा, सना तोम्बा, तुमने यह साबित कर दिया कि तुम तीनों ही अच्छे घुड़सवार हो। अब अपने तरीके से कुछ करो ताकि हम तुम में से युवराज चुन सकें। लड़कों ने राजा, रानी व लोगों को प्रणाम किया और अपने घोड़ों के पास चले गए। एक दूसरे को देखकर वे मुस्कुराए, मगर मन ही मन तीनों यही सोच रहे थे कि क्या खास किया जाए। अचानक हाथ में बर्छा लिए सनाजाओबा अपने घोड़े पर सवार हो गया। उसने चारों तरफ देखा, लोगों में सन्नाटा सा छा गया। सनाजाओबा सबसे बड़ा राजकुमार अब क्या कर दिखाएगा, उन्होंने सोचा। सनाजाओबा ने दूर खड़े शानदार खोंगनंग पेड़ को ध्यान से देखा। उसने घोड़े को एड़ लगाई और घोड़ा झट से दौड़ पड़ा। वह तेज और तेज पेड़ की ओर बढ़ा। शाबाश शाबाश सब चिल्लाए, थाउरो थाउरो, फिर एकदम शांत हो गए। सनाजाओबा धड़धड़ाता हुआ खोंगनंग के पास पहुंचा। इससे पहले ही कुछ कोई कुछ समझ पाता, वह पेड़ को भेदकर घोड़े समेत उसके अंदर से निकल गया। थाउरो थाउरो, लोगों ने फिर चिल्लाया। अब दूसरे राजकुमार साना याइमा की बारी थी। वह भला क्या करेगा। सना याइमा यामा ने भी खोंगनंग को गौर से देखा, फिर उसने भी घोड़ा दौड़ाया बहुत तेज। सांस थामे सब चुपचाप देख रहे थे। पेड़ के नज़दीक आकर उसने घोड़े को कूदने के लिए एड़ लगाई। दोनों ऊपर कूदे। इतने ऊंचे कि एक अद्भुत छलांग में वे उस विशाल वृक्ष को पार कर दूसरी ओर पहुंच गए। देखने वाले दंग रह गए। कमाल है, कमाल है, वे चिल्लाए। और अब बारी थी छोटे राजकुमार साना तोम्बा की। उसने भी खोंगनंग की ओर घोड़ा दौड़ाया और पलक झपकते ही उसे जड़ से उखाड़ डाला। बड़ी शान से फिर उसने पेड़ को उठाया और निंगथउ और लेइमा के सामने जाकर रख दिया। बाप रे, कितना हंगामा मच गया। थाउरो थाउरो, शाबाश शाबाश की आवाज़ें पास के पहाड़ों से गूंज उठी। अब आप ही बताओ, तुंगी निंगथउ किसे बनना चाहिए? सनाजाओबा, साना याइमा, साना तोम्बा। पेड़ को भेद कर कूदने वाला, पेड़ के ऊपर से छलांग लगाने वाला या फिर पेड़ को उखाड़ने वाला? ज़्यादातर लोग सनातोम्बा को चाहते थे। क्या वह सबसे बलवान नहीं था? उसी ने तो इतने बड़े खोंगनंग को आसानी से उठा लिया था। लोग बेचैन होने लगे। निंगथउ और लेइमा अपना फैसला सुनाने में इतनी देर लगा रहे थे, वे कर क्या रहे थे? निंगथउ और लेइमा साना तोम्बी को देख रहे थे। पाँच साल की उनकी बेटी उदास और अकेली खड़ी थी। वह ज़मीन पर पड़े खोंगनंग को देख रही थी। पेड़ के आसपास पक्षी फड़फड़ा रहे थे। घबराए हुए वे अपने घोंसले ढूंढ रहे थे। सना तोम्बी खोंगनंग के पास गई। खोंगनंग मर गया, वह धीरे से बोली। उसे बर्छे से चोट लगी और अब वह मर गया। सन्नाटा छा गया। लेइमा ने साना तोम्बी के पास जाकर उसे बाहों में भर लिया। फिर कहा, निंगथउ वही है जो।
देखे कि राज्य में सब खुश हैं। निघंटु वही है जो राज्य में किसी को भी नुकसान न पहुंचाए। सब चौकन्ने होकर सुन रहे थे। निघंटु उठ खड़े हुए। उन्होंने अपने तीनों बेटों को देखा, फिर बेटी को देखा। उसके बाद अपनी प्रजा से कहा, अगर कोई शासक बनने योग्य है तो वह है छोटी सानतोम्बी। खोंगनंग को चोट लगी तो उससे भी दर्द हुआ। उसी ने हमें यह दिलाया कि खोंगनंग में भी जान है। सानातोम्बी दूसरों का दर्द समझती है। उसे मनुष्य, पेड़ पौधे, जानवर, पक्षी सबकी तकलीफ महसूस होती है। मेरे बाद सानातोम्बी ही राज संभालेगी। मैं उसे कांगली पाक की अगली लेइमा घोषित करता हूँ, निंगथउ ने ऐलान किया। सभी ने मुड़कर उस छोटी लड़की, अपनी होने वाली रानी को देखा। पाँच साल की बच्ची यूं खड़ी थी जैसे खुद एक नन्हा सा खोंगनंग हो। उसके चारों तरफ पक्षी फड़फड़ा रहे थे। कुछ उड़कर उसके कंधे पर आ बैठे, कुछ सिर पर। उसने दानों से भरे अपने छोटे हाथ फैलाए और धीरे धीरे पास आकर पक्षी दाने चुगने लगे। ये पार्ट यहाँ पर ख़त्म होता है। इसके शब्दार्थ देखते हैं। ऐलान, सार्वजनिक घोषणा, मुनादी, जश्न, उत्सव, जलसा, सिर्फ, केवल, मात्र, हक्के बक्के रह जाना, आश्चर्य में पड़ जाना, पलक झपकना, फौरन या तुरंत, सिर चूमना, प्यार करना। और अब इसके आगे क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं।